हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? किसी के साथ share ना करें ये तीन बातें। जहाँ एक तरफ हम ये बोलते हैं शेयरिंग is caring, और दूसरे ही तरफ क्योंकि जो लाइफ है ना वो अपनी पर्सनल डायरी है, उसे इतना ना खोले कि कोई हम पे कीचड़ उछाले। तो वो तीन बातें कौन सी है, चलिए मैं बताती हूँ। पहली बात है अपनी इच्छाएँ, अपना गोल, अपने सपने। फॉर एग्ज़ाम्पल, क्योंकि दुनिया में बहुत लोग ऐसे हैं जो जो डिस्करेज करते हैं और इनकरेज भी करते हैं, इसलिए आप अपनी मन की बातें किसी से share नहीं करें। इससे क्या होता है कि अगर हम कुछ अच्छा काम करना चाह रहे हैं और अगर नहीं हुआ तो बहुत लोगों की बातें सुननी पड़ती है और बहुत ही ताने भी सुनने पड़ते हैं। तो मेहनत इतनी खामोशी से करें कि कामयाबी शोर करने लगे। दूसरी बातें, अपना पास्ट या किसी दूसरे का पास्ट जो आप जानते हो। जैसे एग्ज़ाम्पल मैं भी बता रही हूँ, मैं अपनी खुद का खुद का बता रही हूँ मेरा एक्सपीरियंस। अपने स्कूल लाइफ में मैंने अपनी फ्रेंड से एक दूसरे फ्रेंड के बारे में उसका पास्ट बता दी। उसने मुझे बहुत ही भरोसे से मुझे बताई थी, लेकिन उस टाइम पे क्या मुझे दिमाग अकल थोड़ा कम था। मैंने अपनी दूसरी फ्रेंड को बताई, वो उठी तो तीसरे को बताई, ऐसे ऐसे करते करते पूरे क्लास को पता चल गया और टीचर को पता चल गया। तो इससे बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो गया था और मुझे बहुत डांट पड़ी। तो वो कहते हैं ना फ्रेंड्स कि हम किसी का ऐब या किसी का पास्ट जब तक जानते हैं तो वो ऐब और पास्ट हमारा ग़ुलाम रहता है, और अगर हम किसी दूसरे को बता दिए तो हम ऐब के और पास्ट के ग़ुलाम हो जाएंगे। तो ये गलती आप किसी से नहीं करें कि किसी का भी पास्ट जान रहे हैं आप तो आप अपने तक ही रखें। तीसरी और मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें हैं जो है हमारी फाइनेंशियल्स, इनकम, स्टेटस, हमारी प्रॉपर्टी, ये किसी से share नहीं करें कि हमारे पास इतना पैसा है, हमारे पास बिल्कुल पैसा नहीं है। इससे क्या होता है कि अगर हमारे पास बहुत पैसा है तो वो हमारे ही काम आएगा, और अगर हमारे पास कम पैसा है वो भी हमारे काम आएगा। तो हम अपनी प्रॉपर्टी का या हम अपने इनकम स्टेटस का ढिंढोरा पीटते नहीं रहें कि हमारे पास बहुत है, स्टेटस तगड़ी है। आप अपने तक ही सीमित रखें, हर जगह बतानी अच्छी बात नहीं है। तो आप लोग को कैसी लगी ये तीनों बातें? तो आप भी अपने लाइफ में ये तीनों बातें ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि छोटी-छोटी बातों से ही हमारी ज़िंदगी निखर जाती है।